सवाल और रहा सवाल रहा सवाल सब, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता कह रहे होली दीपावली योगी आदित्यनाथ जी को दिया है।
चुनाव जीतना दूसरी चीज है सर, विकास करना, हार्डकोर डेवलपमेंट करना दूसरी चीज है। अगली बार फिर चुनाव जीत जाएंगे, इसका मतलब हो गया विकास हो गया।
और रहा
और सबसे बड़ा सवाल मैं सारी पार्टियों से पूछता हूं, एक मिनट सर, ये है कि सत्तर साल के बाद थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी होने के बाद उत्तर प्रदेश आज भी बीमारू राज्य क्यों है? सारे पैरामीटर आप लोग गिना दोगे कि जी हम बेस्ट है, आज भी उत्तर प्रदेश बीमारू राज्य क्यों है? आप मुझे बताइए, क्या पैरामीटर पे आप लोगों ने विकास किया? अगर आपने विकास किया होता तो आज गवर्नमेंट के हिसाब से, मेरे हिसाब से नहीं, गवर्नमेंट खुद डिसाइड कर रही है, बोल रही है कि यूपी बीमारू राज्य है और पिछले सत्तर सालों से ये इकोनॉमी है यूपी की।
राम हृदय राम जी, राम हृदय राम जी और मनोज यादव जी और सैफ साहब, ये ये सवाल जो एक एक की तरफ से पूछा
तो जी मैं आपकी भी बताता हूं, आपके सरकार में ऐसा विकास हुआ कि चुनाव के पहले माननीय मुख्यमंत्री उस वक्त के अखिलेश यादव जी ने एक दिन या एक महीने में नब्बे या निन्यानवे प्रोजेक्ट का उद्घाटन कर दिया।
मंत्री हैं, उनके ऊपर अगर लगातार बातें नहीं उठी जी
इतना तेज विकास तो दुनिया के किसी देश में हुआ ही नहीं सर।
चुनाव और वो
के सदन के सदस्य रहे और भारत के सबसे बड़े सूबे के आदरणीय श्री योगी आदित्यनाथ जी मुख्यमंत्री हैं।
उससे क्या विकास हुआ? चुनाव चुनाव जीत के एम पी बन गए पांच बार तो विकास हो गया। विकास की चुनौतियों का बात करिए ना सर।
मतलब मतलब आप ये कह रहे हैं कि, कि दरअसल ओवरऑल तो देखिए ओवरऑल तो देखिए ओवरऑल अगर देखिए तो बहुत सही कहा आपने, ऊंट के मुंह में जीरा है, बहुत बहुत कुछ किया जाना बाकी है।
ऊंट के मुंह में जीरा, ऊंट के मुंह में जीरा मैं बोलूंगा। अभी बहुत काम करना बाकी है, जो पोटेंशियल है U P.
AK Mishra ji इस वक्त हैं political consultant, आप political आप इनको कह सकते हैं कि राजनीतिक जानकार हैं और हर पार्टियों का लेखा जोखा इनके पास होता।
Thank you thank you thank you
लेखा जोखा मतलब भीतर की बात भी पता होती और अंदर की और बाहर की बात भी पता होती, तो जानने की कोशिश करेंगे कि सच्चाई कितनी है। सबसे पहले AK मिश्रा जी के पास चलते हैं, चूंकि political consultant हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, बहुत ही बेहतर तरीके से इस तरह की चीजों को बता सकेंगे। जी हाँ, तो योगी सरकार बनने के बाद उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाने की जो कस्में सरकार की तरफ से खाई गई, उससे पहले आप चुनाव से पहले बीजेपी की तरफ से खाई जा रही थी, क्या ये वादे ये कस्में धरातल पर उतरती दिख रही है? चार मेहमान इस वक्त हैं। AK मिश्रा जी इस वक्त हैं political consultant, आप Political आप इनको कह सकते हैं कि राजनीतिक जानकार हैं और हर पार्टियों का लेखा जोखा इनके पास होता।
thank you thank you thank you.
लेखा जोखा मतलब भीतर की बात भी पता होती और अंदर की और बाहर की बात भी पता होती, तो जानने की कोशिश करेंगे कि सच्चाई कितनी है। सबसे पहले AK मिश्रा जी के पास चलते हैं, चूंकि political consultant हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, बहुत ही बेहतर तरीके से इस तरह की चीजों को बता सकेंगे। एके जी, मैं मैं थोड़ा सा जानना चाहता हूं, क्या उत्तर प्रदेश में विकास की धारा बह रही बीजेपी की सरकार आने के बाद? क्या उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाने का मादा सिर्फ बीजेपी सरकार में दिख रही है या तमाम सरकारों ने वादे किए, चाहे बहुजन समाज पार्टी हो, समाजवादी पार्टी हो और केंद्र में बैठी कांग्रेस की सरकार भी इस तरह इस तरह के दावे करती रही है, लेकिन क्या फर्क आपको नजर आ रहा है? जो सरकार की तरफ से इस वक्त काम हो रहा है वाकई में यही विकास की धारा है, इसी विकास की जरूरत थी उत्तर प्रदेश को और उस विजन पर योगी सरकार पूरी तरह से खरे उतर पा रही है। बहुत ही ईमानदार समीक्षा आपकी तरफ से होनी चाहिए।
गौरीशंकर जी देखिए, एक चीज मैं बताऊं, अगर विकास की परिभाषा ली जाए, कुछ पैरामीटर पे देखा जाए तो विकास केवल एक चीज के विकास से नहीं होता है, ये बड़ा इंटीग्रेटेड अप्रोच होता है।
हाँ।
और असली विकास तो मैं तब मानता हूं जब वहां के लोगों की पर कैपिटा इनकम बढ़े, जो है उनकी इनकम बढ़े, हर महीने हर साल इनकम बढ़े, तभी वहां के लोगों का जीवन जो है खुशहाल होता है। अब सवाल यह है कि उत्तर प्रदेश के विकास का, मैं सबसे पहले ये बोलना चाहूंगा और निष्पक्ष रूप से कि उत्तर प्रदेश के विकास या देश के विकास में केवल एक पार्टी ने सहयोग नहीं किया या काम नहीं किया।
हम्म हाँ।
आज की डेट में बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, रोड वगैरह, बिजली के खंभे वगैरह पहले से पड़े हैं, तो पहले की सरकारों ने ही किया है, उन्होंने ये किया है। अब योगी की जो सरकार है, योगी जी की, वो आगे बढ़ा रहा है। सवाल ये है कि उत्तर प्रदेश में जो पोटेंशियल अवेलेबल है, आप ये देखिए उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन, टैलेंट, वहां नेचुरल रिसोर्सेज, वाटरवेज देखिए, नदियां देखिए, एग्रीकल्चर देखिए, उसका उस पोटेंशियल का दोहन हो रहा है कि नहीं, और उस हिसाब से योगी जी जो है या इनकी सरकार कितना कर रही है। बेटर मैं मान सकता हूं पिछले गवर्नमेंट से थोड़ा ये सीरियस दिख रहे हैं क्योंकि इलेक्शंस भी आ गया है। अब मैं ये बोलता हूं, इतने सालों से सरकार है, पहली बार मैंने ये देखा कि सोलर पैनल का इन्होंने उद्घाटन किया जिससे दस या बारह लाख रुपए की जो है बिजली की बचत होगी।
हम्म
पूरे उत्तर प्रदेश के इकोनॉमी में, और इकोनॉमी में भी थोड़ा और नैरो हो जाइए तो इलेक्ट्रिसिटी की बचत के लिए बारह लाख रुपए या दस लाख रुपए महीने या साल भर की बचत क्या परसेंटेज होगा उसका, तो इसको सेटिस्फैक्ट्री ग्रोथ का पर, पैमाना नहीं माना जा सकता है।
मतलब मतलब आप ये कह रहे हैं कि, कि दरअसल ओवरऑल तो देखिए, ओवरऑल तो देखिए, ओवरऑल अगर देखिए तो बहुत सही कहा आपने, ऊंट के मुंह में जीरा है, बहुत बहुत कुछ किया जाना बाकी है।
ऊंट के मुंह में जीरा, ऊंट के मुंह में जीरा मैं बोलूंगा। अभी बहुत काम करना बाकी है जो पोटेंशियल है यूपी में।
राम हृदय राम जी, बहुत कुछ किया जाना बाकी है, ऊंट के मुंह में जीरा एक ही कह रहे हैं। लेकिन क्या लगता है जब आप लोगों से सवाल पूछा जाता कि योगी की सरकार इस वक्त विकास की धारा बहा रही है, हर तरह की योजना परियोजनाओं का उद्घाटन हो रहा, लोकार्पण हो रहा और तमाम तरह आप तमाम तरह की चुनौतियों का सामना करते हुए दरअसल विकास की धारा को बहाने की जो चुनौती है सरकार के सामने, उसको पूरा करने की पूरी कोशिश हो रही है। मैं थोड़ा सा आपसे जानना चाहता हूं राम हृदय राम जी, क्या विजन है सरकार का? सरकार का विजन देखिए, एक तो मैं जानता हूं सबका साथ सबका विकास, लेकिन योगी जी की जब सर जब जब से योगी की सरकार बनी है, अब हमें ऐसा लगता है कि सबका साथ सबका विकास तो है ही, लेकिन साथ ही साथ उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बना देना है, इस विजन के साथ भी योगी सरकार चल रही है। मुझे थोड़ा करेक्ट करें, मैं सही बोल रहा हूं गलत बोल रहा हूं, अगर हमारे तर्क सही नहीं है तो थोड़ा सा मुझे करेक्ट करें।
लेकिन पूरा क्लियर बात बताएंगे, एक दो बातें नहीं, जैसा एक एक कह रहे तो उस हिसाब से बात करें कि ऊंट के मुंह में जीरा वाली बात है या फिर ओवरऑल डेवलपमेंट हो रहा है।
एकदम गौरी शंकर जी, आप एकदम सही कह रहे हैं। जो पूर्ववर्ती पांच वर्षीय सरकार में, चाहे बसपा की सरकार हो चाहे सपा की सरकार हो, और उत्तर प्रदेश की जनता ने दोनों सरकारों को बहुमत दिया, जनादेश दिया। सुश्री मायावती जी ने बादलपुर का केवल और केवल विकास किया और अपना विकास किया। आदरणीय श्री अखिलेश यादव जी ने सैफई और अपना परिवार का केवल विकास किया और सैफई का विकास किया। आदरणीय श्री योगी आदित्यनाथ जी की सरकार पूरे उत्तर प्रदेश में वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट ला करके पचहत्तर जिले में उत्तर प्रदेश में एक साथ सबका साथ सबका विकास और पूरे देश और दुनिया से उद्योगपति उत्तर प्रदेश में निवेश कर रहे हैं और पूरा का पूरा उत्तर प्रदेश का विकास करने के लिए, सर्वोत्तम प्रदेश बनाने के लिए आदरणीय श्री योगी आदित्यनाथ जी महाराज एकदम तत्पर है।
लेकिन नहीं नहीं, राम हृदय राम जी, राम हृदय राम जी, अगर अगर सैफई की बात करेंगे, अगर सैफई सैफई की बात करेंगे तो फिर विपक्ष के पास विपक्ष के पास गोरखपुर कहने के लिए भी है।
और पूरा की पूरी, पूरी सरकार इसमें कृत संकल्पित है और पूरा का पूरा ये पांच साल होने दीजिए, पांच साल के अंदर पूरा उत्तर प्रदेश के अंदर बिजली, स्वास्थ्य, शिक्षा, सड़क, पानी और पूरी की पूरी बुनियादी चीजें, समस्याएं हल होगी और उत्तर प्रदेश में विकास की गंगा बहेगी आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी की सरकार में।
मनोज यादव जी, मनोज यादव जी, एक आरोप लगता रहा है आपके ऊपर कि समाजवादी पार्टी की सरकार जब तक थी तब तक जो ढांचागत विकास होना चाहिए था उत्तर प्रदेश का, जो इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत होना चाहिए था, दरअसल इंफ्रास्ट्रक्चर पर ध्यान ही नहीं दिया गया। पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर कमजोर है, ढांचागत ढांचा पूरा कमजोर है और यही वजह है कि हर तरह की चुनौतियों का सामना योगी सरकार को करना पड़ रहा है, चाहे वो स्वास्थ्य के मसले को लेकर हो या शिक्षा के मसले को लेकर हो या सड़क हो या फिर तमाम तरह के जो सोलर पैनल की बात हम आज दिखा बता भी रहे हैं। थोड़ा सा मुझे बताएं इन आरोपों में कितनी सच्चाई है और जो इस वक्त विकास हो रहा है दरअसल इसी तरह के विकास की जरूरत थी आपके सरकार के कार्यकाल में, आप लोग थोड़ा मिस कर गए।
देखिए, सोलर इस प्रदेश में दो फरवरी दो हज़ार पंद्रह को महोबा जिले में दस मेगावाट का सबसे पहले उद्घाटन किया गया और वो सुचारू रूप से चला।
जी हम्म जी बिल्कुल सही।
इसके बाद हमीरपुर चला, झांसी चला, कई बुंदेलखंड के जनपदों में इस सोलर प्लांटों का पूर्व की सरकार ने काम किया, जिसका सफल आज भी वो पूरी तरीके से वर्किंग है, आज भी वर्किंग है, आज भी आज भी वर्किंग है।
हम्म वर्किंग है या नहीं मनोज जी, वर्किंग है या नहीं ये बताएं मुझे। जी ठीक, जी ठीक है।
अब मौजूदा सरकार क्या कर रही है, किस तरीके से नजर बनाए रखी है, ये देख लें।
सबसे महत्वपूर्ण बात, आपने इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करी तो ये सरकार कल अयोध्या में इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने जा रही है। पिछली दिवाली में भी गई थी और होली में गई थी मथुरा। इनका इंफ्रास्ट्रक्चर सिर्फ और सिर्फ वही है कि होली दिवाली मना लो, जनता की भावनाओं के साथ खेल लो। अगर आप डेवलपमेंट कर रहे हैं तो निश्चित रूप से तेईस महीने में अगर आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे बन गया था तो बीस महीने इस सरकार को भी पूरे होने वाले हैं। मुझे नहीं लगता है कि शायद अठारहवां या उन्नीसवां महीना चल रहा है, तो यह सरकार निश्चित रूप से पूर्वांचल एक्सप्रेस वे आधा तो बना ही चुकी होगी अगर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात, चूंकि पूर्व की सरकार ने उद्घाटन भी कर दिया था और जमीन का जो एक्विजिशन था वो भी कंप्लीट कर दिया था, लगभग लगभग सत्तर परसेंट जमीन हो गई थी। चूंकि फरवरी दो हज़ार सोलह के बजट में ही सोलह सौ करोड़ रुपए अधिग्रहण के लिए पास हो गए थे, सत्रह का बजट, फिर अठारह का, अब तो उन्नीस वाला अठारह उन्नीस का बजट चल रहा है।
हम्म
तो सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर कितना काम किया है ये बीजेपी के लोग जरूर जनता को बताएं। छह तारीख को आप दिवाली मनाएंगे, फिर अभी होली मनाएंगे, फिर कोई और त्योहार मनाएंगे।
नहीं, बताना बताना तो होगा ही मनोज यादव जी, बिल्कुल बताना होगा, बिल्कुल बताना होगा।
अगर ये इंफ्रास्ट्रक्चर है तो फिर मैं माफी चाहता हूं कि आप जनता के, जी बताइए जी।
जैसा राम हृदय राम जी राम हृदय राम हृदय राम जी बस दो बातें कह रहे हैं कि सरकार कृत संकल्प है, सरकार बहुत ही बेहतर काम कर रही है, सरकार के पास बहुत ही बेहतरीन विजन है। राम हृदय राम राम जी, थोड़ा सा और और डीप में जाकर के हम आपसे पूछेंगे कई सवाल और एक एक चीज, एक एक क्षेत्र के बारे में आपको बताना पड़ेगा कि दरअसल कितना विकास हो रहा है। इस वक्त सैफ साहब हमारे साथ हैं। सैफ साहब, मैं एक बात जानना चाहता हूं, जब कांग्रेस जब सियासत करती है उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाने के लिए, तो कोई भी आम जनता से पूछ लीजिए, बस उसे दो ही जगह का नाम याद आता, अमेठी और रायबरेली। लेकिन इसके बावजूद मैं एक सवाल जरूर पूछना चाहूंगा कि जिस तरह का विकास इस वक्त देख पा रहे हैं, योगी सरकार की तरफ जो इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं, आपको नहीं ऐसा लगता कि शायद कांग्रेस की तरफ से अगर इस तरह की इनिशिएटिव लिए जाते लगातार लगातार आम जनता का अगर आम जनता के साथ उनकी कनेक्टिविटी बनी रहती, ना तो ना तो बहुजन समाज पार्टी की सरकार आती, ना समाजवादी पार्टी की सरकार आती, ना योगी सरकार आती।
सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आपके साथ जो इंडिया वॉइस के ऊपर जो है मौका मिला। भाई आप विकास की अगर बात करते हैं तो उसके बहुत मौजूदा एग्जाम्पल्स हैं आपकी यूपीए वन और यूपीए टू के दौरान।
हाँ,
फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं कि हमारी मौजूदा जो जी डी पी ग्रोथ है,
फर्स्ट राउंड में थोड़ा कम शब्द शब्दों में जल्दी से बोल दें क्योंकि हम हम लोग ब्रेक लेंगे।
मैं मैं इसलिए देखिए बिना डिटेलिंग के मेरे ख्याल से फिर फायदा नहीं है कि मैं आपको बताऊं, बिना ये समझाए कि हमारी फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी थी जब हम लोग अपने टेन्योर पर, यहाँ यहाँ तक कि हम चाइना से ऊपर थे, और ग्लोबल हंगर इंडेक्स के लिहाज से हम पचपनवें नंबर पे थे, यानी भूखमरी के लिहाज से।
जी नहीं, बताइए बताइए, फिर हम आएंगे ब्रेक के बाद, फिर हम आएंगे आपके पास। हम्म हाँ,
आज जो हम सवे नंबर पे खड़े हैं। जी डी पी ग्रोथ की बात करते हैं, आज भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में भी सरकार है, उत्तर प्रदेश में भी सरकार है, मगर एक बार भी हमने ऐसा नहीं देखा कि दस पॉइंट आठ परसेंट जो है छू पाए, वो आठ परसेंट पे भी आज तक नहीं आ पाए। हमने ये देखा। फिर हम उत्तर प्रदेश के विकास की बात कर रहे हैं। मैं इनके बजट के लिहाज से, उत्तर प्रदेश के बजट के लिहाज से जनता को एक एक विषय में जानकारी आज दूंगा आपके पैनल के थ्रू।
हम्म हम्म
सबसे पहले आपने इलेक्ट्रिसिटी की बात की, न्यू के बिजली की आ, की आ, उसकी बात हो रही है, डेवलपमेंट उसकी बात हो रही है कि बिजली को क्रिएट किया जाए कि लोगों को सस्ता मिले।
हम्म हाँ।
भारतीय जनता पार्टी जब म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन इलेक्शन जीती है, तभी जो तभी जो बिजली ढाई रुपए की थी उसको फौरन ही साढ़े छह रुपए का कर दिया गया।
हाँ,
यानी जो है जनता के ऊपर ये सबसे पहले भार पड़ा भारतीय जनता पार्टी के जीतते ही।
हाँ,
यानी बिजली जो है अब आदमी साढ़े छह रुपए पर यूनिट दे रहा है। बिजली की बात कर ली। अब आते हैं भाई हेल्थ की बात। हम हेल्थ की बात करें कि पूरे केंद्र में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, तो हमारी जो जी डी पी कंट्रीब्यूशन होती थी हेल्थ के ऊपर वो चार पॉइंट चार परसेंट होती थी जो इंडियन नेशनल कांग्रेस करती थी। आज उसे घटा के तीन पॉइंट सात परसेंट कर दिया गया है, फिर चार परसेंट सेस लगा दिया गया है। यहां तक कि जो एजुकेशन की ग्रांट कमीशन होता है, जो यूनिवर्सिटीज की फैसिलिटीज चेक करता है और एजुकेशन चेक करता है, उसका जो आ, उसका जो बजट था दस हजार करोड़ का, उसको भी घटा के चार हजार करोड़ कर दिया गया।
हम्म मतलब मतलब साहब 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 आप कह रहे हैं जी, हाँ,
मैं आपको मौजूदा एग्जांपल इसलिए बता रहा हूं, मैं इसलिए बता रहा हूं कि आपको करनी और कथनी में बहुत ज्यादा फर्क पता चलेगा। उत्तर प्रदेश में ही two lakh thirty five thousand शिक्षा मित्रों की जगह खाली हैं, वेकेंट हैं, जो आ, जो है इस सरकार ने तब से लेके अब तक नहीं भरी। सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के करीब जो है डॉक्टर्स की वो खाली है।
मतलब मतलब साहब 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 जी
हम अगर गोरखपुर का ये एग्जांपल देते हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं, ये गोरखपुर का कहना है कि साहब गोरखपुर में जो है बड़ा अच्छा विकास किया, पच्चीस हजार बच्चा बी आर डी हॉस्पिटल में मर गया तब से लेके अब तक, जब तक जब से लेके योगी योगी जी वहां के सांसद थे, फिर बहुत सारा करोड़ों रुपए सैंक्शन किया गया नलकों के लिए।
नहीं ठीक है साहब साहब मैं मैं लौटूंगा आपके पास, मैं लौटूंगा। आंकड़ों में आंकड़ों में
सुनिए, मैं आपको बता दूं सच्चाई, नलकों के लिए बहुत सारा पैसा जो है सैंक्शन किया गया, नलके लगाए गए वहां पे बिना ग्राउंड लेवल के, ग्राउंड लेवल पे पानी कितना है वो बिना जांच किए हुए, सिर्फ नलके दिखाने के लिए।
साहब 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 वक्त वक्त एक ब्रेक का है। आ, आप आपकी तरफ जो फैक्ट्स दिए जा रहे हैं, दरअसल इस फैक्ट्स को कैसे हम चेक करेंगे, कैसे इसका हम मैं नहीं नहीं मैं ठीक है, मैं समझ रहा हूं इस बात को, मैं लेकिन पूछूंगा राम हृदय राम जी से थोड़ी देर के बाद पूछ लेंगे कि दरअसल इस फैक्ट पे आपका फैक्ट सही है, मैं उस उससे उसे मैं ये नहीं कर डिसएग्री नहीं हूं, लेकिन इस फैक्ट्स के दूसरे पहलू भी हैं जो कि राम हृदय राम जी बहुत ही बेहतर तरीके से बताएंगे, ए के साहब भी बताएंगे।
मैं आपको मैं आपको गवर्नमेंट के आंकड़े बता दूं, बिल्कुल मैं उम्मीद करता हूं कि बता।
लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद लौटते हैं और चर्चा हमारी जारी है। जानने की कोशिश करेंगे कि विकास की जिस धारा की बात योगी सरकार की तरफ से, उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से कही जा रही है, उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाने की बात जो कही जा रही है, दरअसल जमीनी हकीकत इसकी कितनी है, अपने पैरामीटर्स पर, उसके इंडेक्स पर कितनी सच साबित हो रही है। एक छोटे से ब्रेक के बाद चर्चा करेंगे। ए के साहब, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं कि पैरामीटर क्या होना चाहिए? सो, सोलर पैनल आपने उद्घाटन कर दिया, लोकार्पण कर दिया, कई तरह की कई तरह के और विकास के काम हो रहे हैं, इसमें तो मैं भी कह रहा हूं कि सरकार की तरफ से बहुत सारे इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं, लेकिन क्या सरकार चूक कर रही है या सरकार को सब पता है, बस धीरे धीरे सरकार उस रफ्तार उस रफ्तार को पकड़ने की कोशिश करें कि ओवरऑल डेवलपमेंट कैसे हो सकता है उत्तर प्रदेश का।
गौरी शंकर जी देखिए, मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं।
पैरामीटर्स बताएं कि कहां कहां पर वर्कआउट करने की जरूरत।
देखिए क्या है, आपका सवाल बड़ा सही है, लेकिन सारी सरकारों का आज़ादी के सत्तर साल के बाद अगर आप विकास के पैरामीटर की बात करेंगे तो मैं दूसरा मुहावरा यूज करूंगा कि नौ दिन चले अढ़ाई कोस।
हाँ।
सवाल ये नहीं है, हो सकता है सपा ने कांग्रेस के कंपैरिजन में ज्यादा स्पीड से ग्रोथ ग्रोथ किया हो यूपी का, या बीजेपी जो है सपा से ज्यादा कर रही है। ये नेता लोग हैं, केवल अपनी बात बोलेंगे। मैं बोलता हूं जब ग्रोथ का जो है अगर आप इंडिके, इंडिकेटर कोई लेंगे तो सबसे बड़ा इंडिकेटर होता है कि per capita consumption of energy.
हम्म
बहुत पहले की बात है, मैं पढ़ रहा था यू एस ए में जो एक आदमी एनर्जी का कंजम्पशन करता है डेली या मंथली बेसिस पे, हमारे इंडिया से थर्टी गुना ज्यादा है। इतना ज्यादा वो लोग रिच है। दूसरी चीज आप ये देखिए, यूपी थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है, लेकिन आप देखिए भिन्नता कहां पे है, कितनी बड़ी विडंबना है, हम थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है। जरा पूछिए पर कैपिटा यहाँ पे बच्चों की मिल्क अवेलेबिलिटी क्या है, पर थाउजेंड जो है डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी क्या है, टीचर्स की अवेलेबिलिटी क्या है, पर कैपिटा रोड अवेलेबिलिटी कितने किलोमीटर है पॉपुलेशन के हिसाब से, सेफ्टी का देखिए। और सबसे बड़ा सवाल मैं सारी पार्टियों से पूछता हूं, एक मिनट सर, यह है कि सत्तर साल के बाद थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी होने के बाद उत्तर प्रदेश आज भी बीमारू राज्य क्यों है? सारे पैरामीटर आप लोग गिना दोगे कि जी हम बेस्ट है, आज भी उत्तर प्रदेश बीमारू राज्य क्यों है? आप मुझे बताइए, क्या पैरामीटर पे आप लोगों ने विकास किया? अगर आपने विकास किया होता तो आज गवर्नमेंट के हिसाब से, मेरे हिसाब से नहीं, गवर्नमेंट खुद डिसाइड कर रही है, बोल रही है कि यूपी बीमारू राज्य है और पिछले सत्तर सालों से ये इकोनॉमी है यूपी की,
राम हृदय राम जी, राम हृदय राम जी और मनोज यादव जी और सैफ साहब, ये ये सवाल जो एक एक की तरफ से पूछा जा रहा है, जो एक एक की तरफ से सवाल पूछा जा रहा है, दरअसल आप तीनों के लिए है।
तो किस पैरामीटर पे विकास किया है सर, बताओ ना।
कहां कहां हम लोग कहां पर स्टैंड कर रहे हैं, बोलिए आप पहले। राम हृदय राम जी बोलिए, आप कहां पर स्टैंड कर रहे हैं और कितनी कोशिश हो रही है? ऐसा नहीं कि पहली बार बीजेपी की सरकार उत्तर प्रदेश में बनी।
जी देखिए देखिए मिश्रा जी एकदम बिल्कुल सही कह रहे हैं। सत्तर सालों का जो विकास का मापदंड जो देख रहे हैं उत्तर प्रदेश और देश में, सत्ताईस साल उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की सरकार रही, इससे पूर्ववर्ती समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी की सरकार रही। अगर इन सरकारों ने उत्तर प्रदेश का विकास किया होता, पैंतालीस साल तक केंद्र में कांग्रेस की सरकार रही, तो देश का नक्शा कुछ और होता। कांग्रेस ने केवल और केवल अपने परिवारवाद, वंशवाद और अपने परिवार के विकास के अलावा कुछ नहीं, कोई जनता का विकास, बिजली, स्वास्थ्य, शिक्षा, सड़क पे काम नहीं किया। समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी ने काम नहीं किया। भारतीय जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास के मुद्दे पे पूरी की पूरी जमीन पे काम कर रही है। योगी आदित्यनाथ जी की सरकार गोरखपुर में एम्स का निर्माण करने जा रही है। आठ नए मेडिकल कॉलेज की स्वीकृति उत्तर प्रदेश में हो गई है। कानपुर, आगरा में मेडिकल कॉलेज में आठ सुपर स्पेशलिटी विभाग की स्थापना की फंड फंडिंग हो चुकी है। पूरा का पूरा स्वास्थ्य पे हो, चाहे शिक्षा पे हो, चाहे सड़क पे हो, चाहे बिजली पे हो, चाहे पानी पे हो, पांच साल देख लीजिए, पांच साल योगी आदित्यनाथ जी की सरकार में जो कार्य चालीस साल से लेकर के और पचास साल तक, पैंतालीस साल तक और पूर्ववर्ती सपा बसपा की सरकारों में नहीं हुआ, आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी की सरकार, ये बीमारू राज्य नहीं, ये विकास की सरकार योगी आदित्यनाथ जी की ये पांच साल में साबित करके होगी, ये मेरा दावा है।
जी बोलिए साहब साहब।
देखिए, मुझे बड़ा आश्चर्य होता है साहब, अभी आपने भारतीय जनता पार्टी के जो है पिछ सत्तर साल, पैंतालीस साल, ये साल और वो साल, हम मैं तो ये पूछता हूं पर कैपिटल इनकम कितनी थी सर पहले यूपीए वन और यूपीए टू से पहले? आपकी सरकार रही है साढ़े दस साल, ये वाजपेयी जी की भी रही है, टोटल मिलाकर साढ़े दस साल केंद्र में रहे हैं आप लोग। क्या पर कैपिटल इनकम रही है? तो मैं चाहूंगा जनता को बताइए, क्योंकि हवाओं में बात करने की इनकी आदत है। छब्बीस हजार पर कैपिटल इनकम थी सर, उसे बढ़ा के सत्तर हजार हमने जो है पर कैपिटल इनकम बढ़ाई। आज हमारे टेन्योर पे मैं ये नहीं कहूंगा बेरोजगारी नहीं थी, मगर लेबर ब्यूरो के लिहाज से हम जब आ, हम जब सरकार में थे यूपीए वन और यूपीए टू,
नहीं साहब साहब मुझे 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 जान मुझे ही जानने में इंटरेस्ट है।
ये नेशनल डाटा है, हम यूपी की बात
नहीं
देखिए मैं
कर रहे हैं।
हाँ, हम यूपी की बात कर रहे हैं।
you UP यूपी यूपी की बात करते हैं साहब, जो चलिए यूपी की बात कर रहे हैं साहब जो है, बिल्कुल बिल्कुल साहब मैं बताता हूं मैं बताता हूं झूठ बोला जाता है, हम विकास कर रहे हैं, दूसरे स्टेटों में स्टार प्रचारक बन के जाते हैं और कहते हैं हमारे यहाँ तो कम्युनल वायलेंसेस नहीं होते, हमारे यहाँ कोई राइट्स नहीं होता।
हाँ, यूपी की बात, मैं, मैं इसमें मैं इसमें इंटरेस्ट नहीं ले रहा। मैं मुझे बताएं, मुझे जी जी
मैं इनको बताना चाहता हूं, अभी भी यही कहेंगे अगर इनसे पूछे तो। अग, मैं अगस्त आठ दो हज़ार सत्रह में पार्लियामेंट में सूची जमा की गई जिसमें बताया गया साहब साठ साठ कम्युनल वायलेंसेस रिकॉर्ड किए जाते हैं, जिसमें सोलह लोग मर जाते हैं और एक सौ इक्यावन घायल। अब ये तो मैंने केवल एक एग्जाम्पल रखा आपसे, अब ये दिखाते हैं कि हम जो है हर चीज में जो विकास कर रहे हैं। मेडिकल का मैंने अभी आपको बता चुका हूं, रोड और गड्ढों का तीन हजार नौ सौ पिचहत्तर करोड़ सैंक्शन करवाया था।
नहीं नहीं आप नहीं सैफ साहब सैफ साहब आप, आप कहना क्या चाह रहे हैं?
सुनिए मैं मैं बताता हूं, यूपीए बता रहा हूं, यूपीए का बता रहा हूं मैं मैं बता रहा हूं।
आप आपको क्या लगता है? नहीं नहीं मेरे सवाल का जवाब दें, मेरे सवाल का जवाब दें।
देखिए दिखाया क्या जाता है, तीन हजार नौ सौ पिचहत्तर करोड़ रुपए, और इन्होंने वादा किया था इन्होंने वादा किया था कि ये गड्ढे जो है रोडों के खत्म कर देंगे।
आप सैफ साहब आप सैफ साहब क्या कहना चाह रहे हैं? जी
फिर इन्होंने ये वादा किया था दिसंबर तक पिछले साल दो हज़ार सत्रह में कि ये पच्चीस जिले जो हैं वो क्लीननेस रैंकिंग में लेके आ जाएंगे। मैं ये बताना चाहता हूं तीन हजार नौ सौ पिचहत्तर करोड़ रुपए
नहीं तो क्या क्या सैफ साहब क्या कह रहे हैं आप? आप आप ये कहना चाह रहे हैं आप ये कहना चाह रहे हैं कि योगी योगी सरकार के दरमियान कुछ भी डेवलपमेंट का काम नहीं हो रहा, हवा हवाई हो रही है, हवा हवाई हो रही है।
एक्चुअली नहीं हुआ। मैं मैं आपको आपको तथ्य कैसे बता सकता हूं? देखिए दो हज़ार सत्रह का बजट निकालिए इनका, तीन हजार दो सौ पचपन करोड़ रुपए शौचालयों के लिए, वो पैसा इस्तेमाल नहीं हुआ। एक हजार करोड़ रुपए क्लीन स्वच्छ भारत के लिए जो इन लोगों ने निकाला है, बहरहाल वो भी नाम इन्होंने चेंज किया जो निर्मल भारत अभियान था। एक सौ बयालीस करोड़ रुपीस इन्होंने स्कॉलरशिप के लिए जो रखे थे, दसवीं क्लास के बच्चों को ये देंगे, वो भी आज तक नहीं हुआ। फिर इन्होंने पचास करोड़ का रखा कि फ्री वाईफाई देंगे उत्तर प्रदेश में जो है, वो आज तक जो है हमें किसी को नसीब नहीं हुआ।
तीन सौ करोड़ जो है स्वेटर, इनके ठंड फिर आ गई है। मैं उम्मीद करता हूं इस बार जो है सरकार जो तीन सौ करोड़ पिछले बजट में निकाल चुकी थी और जो वादा किए गए थे इनके मिनिस्टर्स भी शॉले उतार उतार के और ये स्वेटर उतार उतार के रख रखे थे कि जब तक नहीं मिलेगा हम नहीं पहनेंगे, तीन सौ करोड़ का जो है बजट निकाला गया था, वो आज तक इस्तेमाल नहीं हुआ। फिर जो है आ,
मतलब क्या, मतलब साहब साहब क्या लग रहा है आपको कि यूपी में कुछ भी नहीं हो रहा? मनोज मनोज यादव जी मनोज यादव जी मनोज यादव जी बहुत बहुत ठीक है, समाजवादी पार्टी की आप है, लेकिन आपको नहीं लग रहा कि काम पहले से ज्यादा बेहतर हो रहा है या फिर वाकई में कुछ नहीं हो रहा?
क्या हो रहा है साहब, सिर्फ झूठ बोला जा रहा है, सिर्फ झूठ,
राम हृदय राम जी जो कह रहे हैं सब हवा हवाई वाली बात कर रहे हैं।
और करेंगे भी ये क्या?
मनोज जी जल्दी से बोले।
देखिए, बड़ी जिम्मेदारी से मैं एक बात कहना चाहूंगा गौरी शंकर जी, बीजेपी सिर्फ और सिर्फ जैसे कहते नहीं छापा मार वाली स्थिति में है, बस वो दूसरे के कामों पे छापा मार रही है। अगर खुद कुछ करती, जैसे कि आज एक खबर आ रही है कि जो लखनऊ का स्टेडियम समाजवादियों ने बनवाया, इकाना स्टेडियम जिसमें कल मैच है, उसका नाम इन्होंने आदरणीय पूर्व स्वर्गीय अटल जी के नाम पे रख दिया।
जी
मैं भी इसके खिलाफ नहीं हूं, लेकिन आप सोचिए, आप कंट्रोवर्शियल काम कर रहे हैं, आपको अटल जी के नाम इकाना से जस्ट डबल बेहतर स्टेडियम बना के उनके नाम से एक बनाना चाहिए, जिससे कि कल आने वाली सरकार की हिम्मत न पड़ सके कि उनका नाम बदल सके। तो ये जो लोग अपने महान नेताओं के उनके मतलब इस दुनिया में ना रहने के बाद उनको सम्मान देने की हैसियत ना रखते हो, उनसे क्या उम्मीद कर सकता हूं कि ये कोई काम कर रहे होंगे या इस तरीके का काम करेंगे जो नजीर साबित होगा।
बिल्कुल सही बात।
इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हम कर लें तो किसी भी प्रदेश, देश और विश्व में जो भी देश डेवलप हुए उनका डेवलपमेंट हमारे आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी बार बार कहते हैं कि सड़कों से होता है।
जी
आपने कौन सी उत्तर प्रदेश में कितनी सड़कें बना दी? मोदी जी नेशनल हाईवे बता दे और दो साल में योगी जी स्टेट के हाईवेज बता दे। आप जब देखेंगे तो रिजल्ट जो होगा, मैं दावे से कह रहा हूं बीस परसेंट भी नहीं है इस प्रदेश के लिए। तो बीमारू राज्य तो आज भी बना रहेगा। जब साढ़े चार साल बीत जाएंगे, एक नेशनल हाईवे नहीं कंप्लीट होगा, कोई नई सड़क नहीं बनेगी, जो एक ही सिंगल रोड है वो डबल नहीं बनेगी, तो वो बीमारू राज्य बना रहेगा।
चलिए ठीक है, ठीक है
मेरे काबिल पत्रकार साथी ने कहा, एक मिनट, एक लाइन एक लाइन देखिए, कोई भी समस्या हो उसका समाधान एक दिन में नहीं होता है।
मन, मनो मनोज जी
निरंतर जब सरकारें काम करती हैं इच्छा शक्ति के साथ तो निश्चित रूप से बदलाव हो जाता है।
हम्म चलिए निश्चित निश्चित रूप से बदलाव होने की जरूरत भी है अगर क्रमवार क्रमवार और निरंतर अगर काम सरकार की तरफ से हो।
ठीक है भैया, मनाओ ना, कौन मना कर रहा है आपको? दिवाली मनाओ, होली मनाओ, और अभी और कोई त्योहार आएगा वो मनाओ।
आप आप चारों मेहमान हमारे साथ बने रहें। राम हृदय राम जी, थोड़ी चुनौतियों पर चर्चा कर लेते हैं। क्या लग रहा है कि योगी सरकार जिस तरह से एक के बाद एक कई तरह के परियोजना, कई तरह की योजनाओं का उद्घाटन किया जा रहा है सरकार की तरफ से, आम जनता आपके हालात को बदलने की जो एक तरह से कस्में वादे आपने खाए हैं, इस इस तरह की जो कस्में और वादे हैं इसे निभाने में कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, किस तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है, बहुत ही क्लियर कट बताएं राम हृदय राम जी।
देखिए, श्री योगी आदित्यनाथ जी चुनौतियों का सामना करने का नाम ही श्री योगी आदित्यनाथ जी है। उत्तर प्रदेश में गोरखपुर से पांच बार लगातार लोकसभा के देश की सबसे बड़ी पंचायत के सदन के सदस्य रहे और भारत के सबसे बड़े सूबे के आदरणीय श्री योगी आदित्यनाथ जी मुख्यमंत्री हैं।
तो सर उससे क्या विकास हुआ? चुनाव चुनाव जीत के एम पी बन गए पांच बार तो विकास हो गया। विकास की चुनौतियों का बात करिए ना सर।
और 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 विकास विकास का मानक साल डेढ़ साल उन्नीस महीने में नहीं होना चाहिए। विकास का मानक का पैमाना पांच साल का होना चाहिए। आप अपनी पूर्ववर्ती सरकारों का आपने आज तक हिसाब नहीं दिया और उन्नीस महीने में आप किसी की सरकार का आकलन न करें। पांच साल बीत जाने दीजिए, पांच साल के बाद उत्तर प्रदेश की जनता और उत्तर प्रदेश के लोग और विपक्षी दल उत्तर प्रदेश का ये पैमाना तय करेंगे कि विकास हुआ या नहीं हुआ।
नहीं नहीं जनता नहीं सर, आप मुझे बताइए पांच साल में उत्तर प्रदेश का डिफरेंट इंडेक्सेस पे क्या लेवल हो जाएगा सर?
पांच साल का समय आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी को देखिए।
यू पी पांच साल में कहां तक पहुंच जाएगा, कुछ बताइए सर।
और आपने जो सपा बसपा की सरकारों ने केवल और केवल अपना विकास किया, सैफई का विकास किया, बादलपुर का विकास किया, कांग्रेस ने अपने वंश और परिवार का विकास किया, आज योगी आदित्यनाथ जी उत्तर प्रदेश का विकास करेंगे।
कितने किलोमीटर सड़क बन जाएगी, कितने डॉक्टर पर पर थाउजेंड जो है पॉपुलेशन पे कितने डॉक्टर हो जाएंगे, पर कैपिटा इनकम यू पी का कितना बढ़ जाएगा, कुछ ऐसे हार्डकोर फैक्ट पे बात करिए ना सर। आप आपकी प्लानिंग क्या है?
अपार जन समर्थन उत्तर प्रदेश की जनता ने आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी को दिया है।
आप देखिए अगली बार फिर चुनाव जीत जाएंगे, इसका मतलब हो गया विकास हो गया।
और रहा सवाल और रहा सवाल रहा सवाल समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता कह रहे होली दीपावली मनाइए, तो भारत का बहुत ही पावन और पवित्र हिंदुओं का त्योहार, राष्ट्रीय त्योहार होली और दीपावली है, हमारी आस्था का प्रतीक है।
चुनाव जीतना दूसरी चीज है सर, विकास करना, हार्डकोर डेवलपमेंट करना दूसरी चीज है। देखिए विकास की बात कहां पे जा रही है
पूरे देश और दुनिया में दीपावली मनाई जा रही है। मर्यादा पुरुषोत्तम राम के आगमन को लेकर के अयोध्या में अयोध्या के वासी तीन लाख दिए जलाएंगे और खुशियां मनाएंगे। आपकी तरह हम रोजा इफ्तार मनाने वाले, टोपी पहनने वाले, पहनाने वाले और रुमाल रखने वाले, खजूर खिलाने वाले, बकरीद मनाने वाले नहीं है।
सर? ये दशहरा दिवाली मनाना हम हजारों साल से कर रहे हैं सर, वो बी जे पी गवर्नमेंट की देन नहीं है, ये हमारी परंपरा है, हमारा त्योहार है, हम लाखों साल से कर रहे हैं, आपने नहीं दिया पहली बात।
हम हिंदुओं का त्योहार हर्षोल्लास के साथ होली दीपावली मनाते हैं, मनाएंगे और उत्तर प्रदेश का विकास करेंगे।
आप बात हार्डकोर डेवलपमेंट पे करिए सर।
जी
दशहरा दिवाली हम लाखों साल से हमारे पूर्वजों की देन है, बी जे पी की गवर्नमेंट ने ये त्योहार नहीं बनाए हैं।
चलिए मनोज, एक एक साहब, मन, मनोज मनोज यादव जी इस वक्त है। मनोज यादव जी, यही सवाल तो आपकी आपकी सरकार से भी पूछी जा सकती थी। बड़े बड़े दावे ठीक है आप भी बैठकर यहां पर कर रहे हैं, लेकिन देखिए यू पी में बहुत बदलाव नहीं हुआ, उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश नहीं बनाया जा सका। आप लोग भी दावे कर रहे थे और तमाम तरह की चुनौतियां रह गई आप लोगों के सामने, और उन्हीं चुनौतियों का सामना योगी सरकार को भी करना पड़ रहा है। कुछ भी कुछ भी नहीं बदला गया, और अगर बदला भी गया तो समझ में नहीं आ रहा है चीजें।
मैं गौरी शंकर जी आ, आपके सवाल से हंड्रेड परसेंट सहमत हूं, हंड्रेड परसेंट मैं सहमत हूं कि उत्तर प्रदेश में बहुत कुछ रह गया और निश्चित रूप से जैसा कि मिश्रा जी भी कह रहे हैं कि आ, सरकारों की जिम्मेदारी है, अगर सरकारें काम नहीं करेंगी तो प्रदेश का नाम और भी गर्त में जाएगा।
जी
मैं आपको एक छोटी सी बात ध्यान आकर्षित कराना चाहूंगा। अगर ये मैं बोलूं कि सरकार में भ्रष्टाचार हो रहा है तो आप मुझे कहेंगे मैं विपक्ष के नाते कर रहा हूं। मैं परसों की रिपोर्ट बता दूं, इलाहाबाद के सांसद महोदय जो श्यामा प्रसाद जी हैं, उन्होंने क्या कहा है कि वहां की सड़कों में बम्पर घोटाला हो रहा है। इनके मंत्री ने इनकी सरकार पे आरोप लगाए, इनके विधायकों, इनके सांसदों ने इनकी सरकार पे आरोप लगाए भ्रष्टाचार के। तो मैं कैसे ना कहूं, मैं क्यों ना कहूं, मैं प्रदेश की आवाज क्यों ना बनूं। और अगर नेशनल वाइस, इंडिया वाइस, माफ कीजिएगा, इंडिया वाइस अगर आज राम साहब के कहने के हिसाब से पांच साल बाद अगर पूछेगा तो इस प्रदेश का नुकसान हो जाएगा। अगर हम सवाल नहीं पूछेंगे, इनके ऊपर कोई दबाव नहीं रहेगा, तो निश्चित रूप से इस प्रदेश में कुछ नहीं होना। और योगी जी निश्चित रूप से आज इस प्रदेश के
बोलिए।
नहीं मनोज जी, मनोज जी मैं आपकी भी बताता हूं, आपके सरकार में ऐसा विकास हुआ कि चुनाव के पहले माननीय मुख्यमंत्री उस वक्त के अखिलेश यादव जी ने एक दिन या एक महीने में नब्बे या निन्यानवे प्रोजेक्ट का उद्घाटन कर दिया।
सबसे जो विश्व पटल पे प्रदेश जाना जाता है उसके मुख्यमंत्री हैं, उनके ऊपर अगर लगातार बातें नहीं उठी। जी जी
इतना तेज विकास तो दुनिया के किसी देश में हुआ ही नहीं।
चुनाव, और वही चुनाव से पहले
और नहीं, एक क्वेश्चन और है, आप जरा अखिलेश यादव जी से भैया से पूछिएगा कि अतीक अहमद को, जो आप बीजेपी को बोल, मैं सारी सरकारों की बात कर रहा हूं, अतीक अहमद को स्टेज से हटा दिया, बाहु, ये एक अच्छा उनका कदम था, सराहनीय कदम था। ये चीजें जो बीजेपी कर रही है, भ्रष्टाचार, ये सब ये सब तो सारी सरकारों में रहा, इसीलिए तो वो आज भी सत्तर साल के बाद यूपी जो है बीमारू राज्य बना हुआ है। नहीं तो अकेले यूपी के दम पे इंडिया जो है डेवलप्ड कंट्री रहता।
शुरुआत कहां से हुई? एके
पॉलिटिक्स को छोड़ के सर विकास की बात करिए। मैं भी यूपी का हूँ, रोड, पानी, बिजली, मुझे इसकी शुरुआत देखिए कहां से होती है, मैं बताता हूं।
एके साहब एके साहब शुरुआत कहां से हुई?
मैं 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 मैं
ये पार्टियां चुनाव जीत,
शुरुआत बताएं।
देखिए, मैं गुणगान करने
ये पार्टियां
यहां पे सैफ साहब हैं, वही
वाली पार्टी से
देखिए,
सैफ साहब ही सुन लें।
नहीं हूं, मैं गुणगान करने वाली पार्टी से नहीं हूं,
शुरू शुरुआत जानना जरूरी है।
सबसे पहली गड़बड़ जो होती है, विकास क्यों नहीं होता है, पार्टियां वादे करती है मैनिफेस्टो में चुनाव के टाइम पे, जीतने के बाद इनका पूरा इरादा ही बदल जाता है।
मैं झूठ बोलने वाली पार्टी से नहीं हूं, मैं फर्जी आंकड़े देने वाली पार्टी से नहीं हूं, मैं जुमलेबाज पार्टी से नहीं हूं, मैं समाजवादी पार्टी का सिपाही हूं।
ये बड़े सेलेक्टिव हो जाते हैं। विकास होगा तो सैफई में होगा, अमेठी में होगा, रायबरेली में होगा, गोरखपुर में होगा।
समाजवादी लोग जो कहते हैं उतना करते हैं। मिश्रा जी एक बात ध्यान रखिएगा कि समाजवादियों की कथनी करनी में कोई अंतर नहीं।
मायावती जी जब जीतेंगी तो उनके लिए विकास का पैमाना है हाथी की मूर्तियां बनाना और बदलापुर का डेवलपमेंट एक बहुत बड़ा इंटीग्रेटेड टास्क है, चैलेंज है, पॉलिटिकल गेम नहीं है कि केवल बोल के आप विकास कर लोगे सर।
आप हम पे भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हो, आप जांच करा लो, अगर हम गलत हैं तो हमें जेल भेज दो, अगर हमने गलत नहीं किया तो आप हमें बदनाम नहीं कर सकते हो। हमारी लैपटॉप योजना उठा के देख लो, हमारा एक्सप्रेस वे उठा के देख लो, हमारी मेट्रो सिटी उठा के देख लो, हमारे जितने
सैफ साहब
इंटरनेट कनेक्शन है नहीं तो लैपटॉप क्या करेंगे?
भी योजनाएं हैं आप सब उठा के देख लो। इस सरकार ने सबकी जांच करा ली है, किसी भी तरीके का कोई घपला नहीं है, सिर्फ बदनाम करने की साजिश है।
साइकिल में हवा भरने के लिए पंप है नहीं यूपी में, तो साइकिल बांट के क्या करेंगे सर? मैंने आपको बोला
चले, मनोज
देखिए
डेवलपमेंट एक बहुत इंटीग्रेटेड प्रोसेस है सर,
मनोज यादव जी, मनोज यादव जी आप यहां पर
देखिए मैं बहुत छोटी बातों पे इस
केवल
आए,
तरह की इतने
लैपटॉप या सड़क पर एक चीज कर देने से विकास नहीं होता है सर।
आप यहां पर आए, बहुत बहुत आपका शुक्रिया। समय थोड़ा खत्म हो गया। दरअसल जानने की कोशिश ये हो रही थी कि उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाने की जो चुनौती है, क्या सिर्फ बीजेपी के पास ही चुनौती बनी हुई है या